हेलो दोस्तों, नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है एक बार आपका फिर से आपके अपने YouTube channel study with LK पे। दोस्तों आज मैं UPTET से रिलेटेड child development यानी bal manovigyan का पहला वीडियो अपलोड कर रहा हूं, जो कि सुपर टेट और टेट दोनों के लिए ज़रूरी है। मैं ऐसा नोट्स प्रोवाइड करने जा रहा हूं जहां से आपको हर स्टेट का जो child development यानी bal manovigyan यानी मनोविज्ञान और बाल विकास जो है वो यहीं से फंसेगा। इसके अलावा आपको कहीं से कुछ भी नहीं मिलेगा, यानी कि जितना मैं बताऊंगा उसमें हर स्टेट के लिए हमारे पास मटेरियल है। तो दोस्तों एक बार पहले वीडियो के देख लीजिए अंत तक, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तभी आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अन्यथा चैनल को मत सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अच्छा लगे तभी कीजिएगा, नहीं तो मत कीजिएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो शेयर कर दीजिएगा और लाइक कर दीजिएगा, बस यही मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। अगर आप इसके फ्री वीडियो यानी फ्री नोट्स, सॉरी इसके अगर फ्री नोट्स पाना चाहते हैं तो नीचे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप दोनों की लिंक दी रहेगी, वहां से आप हमसे जुड़ सकते हैं। तो चलिए अब दिखा देते हैं आपको क्या मैंने कैसे नोट्स बनाए हैं। बिल्कुल बेसिक से शुरुआत कर रहा हूँ, आपको इससे बढ़िया नोट्स कहीं नहीं मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं और जान लेते हैं क्या कुछ है हमारे वीडियो में। तो प्लीज़ दोस्तों बहुत ही कम समय में बहुत ही अच्छी जानकारी, और एक, एक बात और, मैं जो भी नोट्स बना रहा हूँ मैं उसका कोई भी पैसा नहीं ले रहा हूँ, यानी कि कोई भी चार्ज नहीं ले रहा हूँ। बाकी जितने भी च-, मतलब जितने भी हैं सब सबकी बात नहीं कर रहा हूँ, कोई ना कोई कहीं ना कहीं से पैसा ले रहा है, तो मैं बिल्कुल पैसे नहीं ले रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं और जान लेते हैं क्या कुछ है हमारे वीडियो में। तो हम बात करेंगे पहली मनोविज्ञान की आधारशिला, यानी भैया मनोविज्ञान कब और कैसे ये कहाँ प्रयोग हुआ और कैसे आया। तो हम बात करेंगे वैज्ञानिक काल से में पूर्व म-, मनोविज्ञान को दर्शन शास्त्र का क्या माना जाता था। भैया ये क्या था, पूर्व में ये दर्शन शास्त्र माना जाता था। ये जो मनोविज्ञान, जो मनोविज्ञान था पूर्व में ये क्या था, दर्शन शास्त्र का ही एक अंश माना जाता था। यानी कि सबसे पहले क्या था, मनोविज्ञान जो था वो दर्शन शास्त्र में ही था, यानी दर्शन शास्त्र का एक अंग था। फिर क्या हुआ, धीरे धीरे जब समय बढ़ता गया तो सन अठारह सौ उन्यासी में क्या हुआ, मनोविज्ञान की पहली प्रयोगशाला का स्थापना हुई। यानी कि जो अठारह सौ उन्यासी में जो थी, जो हमारी मनोविज्ञान की पहली प्रयोगशाला थी वो कब आरंभ हुई और किसने किया भैया, जो पहली प्रयोगशाला थी मनोविज्ञान की वो विलियम वुंट जी ने किया। भाई कहाँ थी, जर्मनी के जिप जिंग शहर नामक मतलब जिप जिप जिंग नामक स्थान पर की गई, जिसको वर्तमान में क्या कहते हैं, कार्ल मार्क्स विश्वविद्यालय कहा जाता है।
अब हम बात करेंगे अठारह सौ उन्यासी के बाद ही मनोविज्ञान को एक विषय के रूप में पहचान मिली। भैया अठारह सौ उन्यासी के बाद जब इन्होंने, जो हमारे विलियम वुंट जी ने थे, जब इन्होंने प्रयोगशाला की स्थापना की, उसके बाद से क्या हुआ कि मनोविज्ञान को एक अलग विषय के रूप में पहचान मिली। भैया किसके रूप में? एक अलग विषय के, यानी दर्शन शास्त्र से अलग हो गया और एक मनोविज्ञान एक विषय हो गया। तो भैया जानकारी कैसी लग रही है? अगर अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। अब बात करेंगे पंद्रह सौ नब्बे में, जो पंद्रह सौ नब्बे में था साइकोलॉजी शब्द का प्रयोग हुआ और किसने किया? रुडोल्फ काय ने किया। यानी कि साइकोलॉजी जो शब्द था इसका प्रयोग किसने किया? रुडोल्फ काय जी ने किया। और किसमें किया? इनको एक साइकोलॉजिया पुस्तक थी, यानी रुडोल्फ काय की एक साइकोलॉजिया पुस्तक थी, उसमें उन्होंने साइकोलॉजी शब्द का प्रयोग किया। अब हम एक बार यहाँ पे एक क्वेश्चन और देख लेते हैं कि जनक यानी मनोविज्ञान के जो जनक हैं तो किसको माना जाता है भैया? अरस्तु को माना जाता है। अरस्तु के अलावा और कुछ भी नहीं दिया रहेगा। तो भैया मनोविज्ञान के जो जनक हैं वो अरस्तु माने जाते हैं। अब बात करेंगे सोलहवीं शताब्दी में अरस्तु के प्रयासों से क्या हुआ, मनोविज्ञान को दर्शन शास्त्र से अलग हुआ। भैया जब अरस्तु जी के प्रयासों से क्या हुआ कि मनोविज्ञान जो था दर्शन शास्त्र से अलग हुआ, इसलिए अरस्तु को क्या कहा जाता है? मनोविज्ञान का जनक कहा जाता है, यानी पितामह कहा जाता है। अब यहीं पे एक और दो क्वेश्चन देख लेते हैं कि आधुनिक मनोविज्ञान के जनक कौन है? तो आधुनिक मनोविज्ञान के जो जनक हैं विलियम जेम्स जी हैं और शिक्षा मनोविज्ञान के जो जनक हैं थॉर्नडाइक जी। तो यहाँ पे देखिए कम से कम आपके पाँच छः क्वेश्चन कंप्लीट हो गए सिर्फ इतने ही वीडियो में, जो कि मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। हम बात करेंगे साइकोलॉजी शब्द की उत्पत्ति। तो भैया साइकोलॉजी शब्द की जो उत्पत्ति है वो यूनानी यानी कि ग्रीक भाषा में दो शब्दों में हुई। अब आप कहेंगे मैंने तो ग्रीक पढ़ रखा, तो भैया यूनानी और ग्रीक दोनों क्या है, एक ही शब्द भाषा मतलब शब्द हैं, यूनानी और ग्रीक। तो चाहे यूनानी दिया हो या ग्रीक दिया हो, कभी दोनों साथ नहीं दिए जाएंगे, सब अलग-अलग दिए जाएंगे। साइकी प्लस लॉगोस से मिलकर क्या हुआ, साइकोलॉजी शब्द का उत्पत्ति हुई है। अब साइकी मीन्स होता है आत्मा और लोगोस मतलब होता है अध्ययन, और लोगोस का और एक भी मतलब होता है विज्ञान, यानी तो आत्मा और विज्ञान या आत्मा और अध्ययन। तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और अंत तक देखिए, तभी आपको समझ में आएगा। अब हम बात करें क्या साइकी शब्द को आत्मा भी कहा जाता है और लोगोस का मतलब विज्ञान और अध्ययन दोनों होता है। अब हम बात करेंगे मनोविज्ञान के जो कुछ पॉइंट हैं यानी की वर्ड हैं, इनको की को आपको याद करना है। कि यहाँ पे देख लेते हैं भाई, आत्मा का विज्ञान, मन का विज्ञान, चेतन का विज्ञान, व्यवहार का विज्ञान। तो भैया आत्मा का विज्ञान किसने कहा? अरस्तु, सुकरात और प्लेटो ने। अब मन का विज्ञान किसने कहा? तो पंपोलाजी और रूसो ने।
अब चेतन का विज्ञान की बात, तो चेतन का विज्ञान विलियम वुंट और विलियम जेम्स। दोस्तों अगर नोट्स आप बनाना चाहते हैं तो आप प्लीज़ पेन कॉपी कलम उठा लीजिए और नोट्स बनाते चलिए, अगर आपका मन करे तो, नहीं तो मैं नोट्स आपको प्रोवाइड करा दूंगा। अब भैया हम बात करेंगे व्यवहार का विज्ञान का किसने कहा, तो बीसवीं शताब्दी में क्या हुआ, वाटसन ने क्या कहा, आधुनिक मनोविज्ञान, यानी आधुनिक जो था व्यवहार का विज्ञान वाटसन जी मानते हैं, और भी कई वैज्ञानिक हैं, तो ये बीसवीं शताब्दी में है। अब हम बात करेंगे इस शाब्दिक अर्थ के आधार पर सर्वप्रथम प्लेटो और अरस्तु, यानी कि जो इस किस शाब्दिक अर्थ के आधार पर सर्वप्रथम प्लेटो, अरस्तु और डेकार्ट के द्वारा मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान माना गया। यानी इस जो साइकोलॉजी शब्द था इसके शाब्दिक अर्थ के आधार पर क्या हुआ, प्लेटो, अरस्तु और डेकार्ट के द्वारा मनोविज्ञान को आत्मा का, जब पूछ लीजिए कि आत्मा का विज्ञान किसने माना है तो कौन कौन होगा, प्लेटो, अरस्तु और डेकार्ट के द्वारा मनोविज्ञान को आत्मा का विज्ञान माना गया, ये भी पूछा जाता है, तो भी नोट कर लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट। आत्मा शब्द की स्पष्ट व्याख्या नहीं होने के कारण सोलहवीं शताब्दी के अंत में परिभाषा अमान्य हो गई। भैया क्या था कि आत्मा जो शब्द था इसकी स्पष्ट व्याख्या नहीं होने के कारण क्या हुआ कि सोलहवीं शताब्दी में क्या हुआ कि ये जो परिभाषा थी यानी कि आत्मा का विज्ञान, तो ये क्या हुआ, अमान्य हो गई। और हम आगे देख लेते हैं सत्रहवीं शताब्दी में इटली, बात करेंगे सत्रहवीं शताब्दी में जो इटली के मनोवैज्ञानिक थे पंपोलॉजी जी, यहाँ पे पंपोलॉजी हो गया, सॉरी मिस्टेक हो गया, पंपोलॉजी जी ने मनोविज्ञान को मन या मस्तिष्क का विज्ञान माना। पंपोलॉजी ने किस क्या कहा, सोलह सत्रहवीं शताब्दी में मन या मस्तिष्क का विज्ञान माना। बाद में यह परिभाषा भी अमान्य हो गई। अब बात करें उन्नीसवीं उन्नीसवीं शताब्दी में, तो उन्नीसवीं शताब्दी में William Wundt, William James Vibes और जेम्स सली आदि के द्वारा मनोविज्ञान को क्या चेतना का विज्ञान माना गया। यानी चेतना का विज्ञान किसने माना, तो William Wundt, William James, Vibes, James Sully आदि के द्वारा, यानी सब जेम्स आते हैं आत्म चेतना के विज्ञान के बाद। अपूर्ण अर्थ होने के कारण यह भी परिभाषा क्या होगी, अमान्य हो गई। दोस्तों देखिए ये सब मैंने शताब्दी वाइज दे रखा है। अब विलियम मैकडूगल ने अपनी पुस्तक आउटलाइन ऑफ साइकोलॉजी, जो विलियम आउटलाइन ऑफ साइकोलॉजी किसकी पुस्तक है, मैकडूगल की, तो इन्होंने पृष्ठ नंबर 18 पर चेतना शब्द की निंदा की, यानी कि इस पुस्तक में इन्होंने अठारह शब्द अठारह पेज पृष्ठ पर चेतना शब्द की क्या है, निंदा की है। दो शताब्दी में मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान माना जाता है और यही परिभाषा क्या है आज तक प्रचलित है, यानी कि व्यवहार का जो विज्ञान है आजकल जो हम लोग पढ़ते हैं वो कौन से पढ़ते हैं, मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान माना जाता है और यह परिभाषा आज तक प्रचलित है। व्यवहार का विज्ञान मानने वाले प्रथम वैज्ञानिक कौन थे, तो वाटसन, वुडवर्थ, स्किनर, थॉर्नडाइक और मैकडूगल। तो ये थे क्या थे, व्यवहार को मानने वाले, यानी व्यवहार का विज्ञान मानने वाले।
अब मनोविज्ञान प्रयोगशाला के जनक की बात करेंगे तो भैया मनोविज्ञान प्रयोगशाला के जनक विलियम वुंट हैं और प्रायोगिक मनोविज्ञान के जनक भी कौन है? विलियम वुंट हैं। भारत में पहली मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला यानी एन एन सेन गुप्ता के द्वारा, यानी नरेंद्र नाथ गुप्ता के द्वारा कलकत्ता विश्वविद्यालय में स्थापित की गई। तो ये कहाँ की थी? भारत की थी। अब बात कर रहे हैं अगले हम एक और लाइन में, हमारा एक लाइन बचा हुआ है। अमेरिका की प्रथम मनोविज्ञान प्रयोगशाला की स्थापना किसने की? स्टैनले हॉल ने की। यानी अमेरिका की जो प्रथम मनोविज्ञानशाला थी उसकी स्थापना स्टैनले हॉल ने की। और इन्होंने एडल्सेंस जो इनकी पुस्तक थी उन्होंने इसमें जो किशोर अवस्था के बारे में क्या हुआ है कि व्याख्या की है। तो दोस्तों अगला जो हम बात करेंगे, अगला जो हमारा वीडियो है उसमें हम बात करेंगे विकास के बारे में, गर्भ से लेकर जन्म तक का जो विकास होता है उसकी पूरी बात करेंगे। तो दोस्तों वीडियो कैसा लग रहा है हमें कमेंट करके आप बता सकते हैं। चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।